प्रधानमंत्री जी, मेरा नाम शिखा है, मैं एक आर्टिस्ट हूँ।
नमस्कार।
मेरा आपसे एक छोटा सा सवाल है। आपने भारत के विकास के लिए इतनी मेहनत करके इतनी योजनाएं बनाई हैं, इन योजनाओं के फलस्वरूप और अपनी दृष्टि से आप भारत देश का भविष्य कैसे देखते हैं?
मैं भारत का भविष्य बहुत उज्जवल देखता हूं, शानदार देखता हूं, जानदार देखता हूं। आप मुझे बताइए, आज पूरे विश्व में हिंदुस्तान का डंका बज रहा है कि नहीं बज रहा है? सच में बताइए, बज रहा है कि नहीं बज रहा है? अमेरिका में भी भारत की गूंज है कि नहीं है? यूके में भी भारत की गूंज है कि नहीं है? ऑस्ट्रेलिया में भारत की गूंज है कि नहीं है? कनाडा में भी भारत की गूंज है कि नहीं है? चारों तरफ दुनिया में आज भारत की, भारत के गौरवगान हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं? मैं समझता हूं इतने कम समय में अगर हम दुनिया के अंदर भारत के हक का, ये सब हमारा हक था, लेकिन किसी ने कोशिश नहीं की, हमने नया कुछ नहीं किया, सिर्फ भारत का जो हक था उसको दिलाने की कोशिश की है, वो हमें आज मिला है। कोई कल्पना कर सकता है कि हम कहें कि अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस मनाओ और दुनिया के करीब करीब सभी देश नाक पकड़ करके बैठ जाए, गर्व होता है कि नहीं होता है? दुनिया के अनेक देश इजराइल और पैलेस्टाइन लड़ते हो, लेकिन इजराइल और पैलेस्टाइन दोनों हमारे साथ दोस्ती करते हो, ये देश के लिए गर्व की बात है कि नहीं? ईरान और सऊदी अरेबिया के बीच में तनाव होगा, लेकिन दोनों हमारे साथ जुड़ जाएं, दोनों हमसे दोस्ती करें, ये हमारे लिए गर्व होगा कि नहीं होगा? आज भारत ने अपनी एक जगह बनाई है। उसी प्रकार से जैसे मैंने कहा, आर्थिक क्षेत्र में इतने, इतने आगे बढ़े हैं, हर क्षेत्र में हम आगे बढ़ रहे हैं। आज स्टार्टअप, स्टार्टअप जो हमारे देश का 800 मिलियन यूथ हो, जिस देश के पास 800 मिलियन, करीब 65% जनसंख्या 35 साल से कम उम्र की हो, वो देश जवान है, जवानी की ताकत है, जवानी का उमंग है, जवानी की ऊर्जा है, जवानी के सपने हैं, वो देश पीछे कैसे रह सकता है?
आवश्यकता है उसको सही मौका दिया जाए, अवसर दिया जाए, तो अपने आप परिणाम मिल सकता है। और इसलिए मैं भारत के उज्जवल भविष्य के मूल में भारत की युवा शक्ति, भारत का बढ़ता हुआ मध्यम वर्गीय दायरा, भारत के सर्विस सेक्टर में भारत का दुनिया में होता जा रहा योगदान, कृषि पर हमारी आत्मनिर्भरता, दूध के उत्पादन में दुनिया में नंबर एक, ऐसे कई विषय हैं। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में 142 से 77 पर पहुंच जाना, कोई भी पैरामीटर ले लीजिए, आज दुनिया की सबसे तेज गति से चलने वाली बड़ी इकोनॉमी में भारत नंबर एक है। ये सारी चीजें हैं। आज भारत चाइना में जितना फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आता है, हिंदुस्तान उनसे आगे निकल गया। ये भारत के लिए गर्व की बात है। विश्व में एक विश्वास पैदा किया। ये सारे आधार पर मैं कह सकता हूं कि मेरे देश का भविष्य उज्जवल है। मेरे 800 मिलियन नौजवान, 35 साल से कम उम्र के नौजवान की ताकत, और जो इस मिलेनियम के बच्चे हैं, जो 21वीं सदी में पैदा हुए हैं, वो एक नए सपने, नई ताकत लेकर के आए हैं और यही मेरे आने वाले हिंदुस्तान को खींच के ले जाने वाले लोग हैं। उनको मेरी बहुत शुभकामना है।